Hindi Medium Academy में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अरुण कुमार यादव और आज इस वीडियो में हम देखेंगे विज्ञान कक्षा आठ की जो एनसीईआरटी है, इसके अध्याय तीन का भाग दो। अध्याय का नाम है संश्लेषित रेशे और प्लास्टिक। इससे पहले जो भाग एक था उसमें हम क्या क्या कवर कर चुके हैं एक बार मैं आपको बता दूं। तो भाग एक में हमने देखा था रेशा किसे कहते हैं, रेशे के प्रकार कौन कौन से हैं, प्राकृतिक और संश्लेषित रेशों के बारे में हमने डिटेल में पढ़ा था और संश्लेषित रेशे के जो गुणधर्म होते हैं वो भी हमने देख लिए थे। ठीक है, तो इतनी चीज़ें हम पिछली वीडियो में कर चुके हैं। इसके अलावा जो भी इस चैप्टर में बचा हुआ है प्लास्टिक के बारे में वो सभी हम यहाँ पर इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसके अलावा अगर आप इंस्टा पे हैं तो आप हिंदी मीडियम को इंस्टा पे फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पे हैं तो फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं तो मैथ्स के लिए आप एक स्टडी को सब्सक्राइब कर सकते हैं और साइंस के लिए डियर साइंस को। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। अब क्योंकि हमें प्लास्टिक के बारे में ही पूरा ये चैप्टर पढ़ना है, अब जो भी हिस्सा बचा हुआ है, तो सबसे पहले समझते हैं प्लास्टिक क्या होता है। देखो, आपने अपने आसपास प्लास्टिक की बनी वस्तुएं ज़रूर देखी होंगी, जैसे कि यहाँ पर ये कुर्सी है, ये बाल्टी है, ये प्लास्टिक से बनी हुई है। ठीक है, ये ग्लास है प्लास्टिक का, ये खिलौना है प्लास्टिक का। तो ये सभी क्या है, ये सभी प्लास्टिक से निर्मित वस्तुएं हैं। ठीक है, तो प्लास्टिक तो आप सबने अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ज़रूर देखा होगा। तो प्लास्टिक है क्या? देखो, संश्लेषित रेशे की तरह प्लास्टिक भी एक बहुलक है। मतलब जैसे पिछली वीडियो हमने देखा था जो संश्लेषित रेशे होते हैं ये बहुलक का उदाहरण है, उसी तरह से प्लास्टिक भी बहुलक का उदाहरण है या प्रकार है। ठीक है, बहुलक क्या होता है मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि भाई जो बहुलक है इसका मतलब है कि ये छोटी छोटी रासायनिक इकाइयों से मिलके बना होगा। जब बहुत सारी छोटी छोटी रासायनिक इकाइयाँ जुड़ के एक बड़ी इकाई बनाती हैं तो उसे हम बोलते हैं बहुलक। जैसे कि आपने पॉलीथीन ज़रूर देखा होगा। ठीक है, पॉलीथीन की ये पन्नी है, यहाँ पे आप देख सकते हो। ठीक है, तो इसमें आप बहुत बार सब्जियाँ वगैरह फल वगैरह लेके आए होंगे बाज़ार से। तो इसका नाम क्या है, पॉलीथीन। तो जो ये पॉलीथीन है इसको अगर हम तोड़ें, इसके नाम को तोड़ें तो यहाँ पर हमें दो शब्द नजर आएंगे, पॉली और एथीन। पॉली का मतलब होता है ढेर सारे, एथीन एक रासायनिक इकाई है। तो जब बहुत सारी एथीन नाम की रासायनिक इकाइयाँ जुड़ जाएंगी यानी वो पॉली मतलब बहुत सारी हो जाएंगी, तो वो पॉलीथीन बनेगा। ठीक है, अब क्योंकि इसमें बहुत सारी छोटी छोटी एथीन वाली इकाइयाँ जुड़ के पॉलीथीन बना रही हैं तो मतलब ये एक बहुलक है। तो जहाँ भी बहुत सी छोटी छोटी इकाइयाँ मिलके कोई बड़ी इकाई बनाए, ठीक है, वहाँ पे हम क्या बोलेंगे कि वो एक बहुलक का उदाहरण है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा पॉलीथीन जो कि बहुलक का उदाहरण है, ये एक प्लास्टिक होता है। ठीक, अब देखो, सभी प्लास्टिक में इकाइयों की व्यवस्था एक ही प्रकार की नहीं होती है। कुछ में रेखीय होती है और अन्य में तिर्यकबद्ध यानी कि क्रॉसबद्ध होती है। क्या कहने का मतलब है, देखो जो ये छोटी छोटी इकाइयाँ होती हैं कहीं कहीं तो ये सीधी रेखा में जुड़ी होती हैं, कहीं कहीं ये क्रॉसबद्ध होती हैं। जैसे कि अगर मैं आपको चित्र से समझाऊं तो यहाँ पे मान लो एक डब्बा जो एक वर्ग है, ये मान लो एक छोटी इकाई को दर्शाता है, ठीक। तो यहाँ पर ये एक छोटी इकाई, ये एक छोटी इकाई, यहाँ पर छोटी इकाई, यहाँ पर छोटी इकाई, तो ये सारी छोटी इकाइयाँ एक सीधी रेखा में जुड़ी हुई हैं, इसीलिए इस तरह की संरचना को हम बोलेंगे रेखीय है। जबकि यहाँ पर देखो ये चारों तरफ से जुड़ी हुई है नीचे, ठीक है, बी वाले हिस्से में, तो यहाँ पे इसको हम बोलेंगे ये क्रॉसबद्ध व्यवस्थाएं हैं, ठीक है। तो कुछ प्लास्टिक रेखीय होंगे, कुछ क्रॉसबद्ध होंगे, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके बाद हमें पढ़ना है प्लास्टिक के प्रकार, जिसमें आता है थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है। इन दोनों को एक एक करके पढ़ते हैं। पहले देखते हैं थर्मोप्लास्टिक का क्या मतलब है। तो यहाँ पर देखो, जैसे कि आपने, ठीक है, मान लो ये आपके पास ये प्लास्टिक का डब्बा है, ठीक है, अगर आप इसको गर्म करो या इसमें आग लगाना चाहो तो ये पिघलने लगेगा, है ना, इसका आकार बदल जाएगा, विकृत हो जाएगा। तो ऐसे प्लास्टिक जो गर्म करने पर आसानी से मुड़ जाएं, सिकुड़ जाएं, पिघल जाएं, उनको हम बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक। यहाँ पे लिखा भी हुआ है, प्लास्टिक जो गर्म करने पर आसानी से विकृत हो जाता है, सरलतापूर्वक मुड़ जाता है, उसे हम बोलते हैं थर्मोप्लास्टिक। उदाहरण के लिए पॉलीथीन हो गया, जैसे पॉलीथीन की पन्नी है, उसको आप जलाओगे वो पिघलने लगेगी, पिघल के जलने लगेगी, है ना, तो मतलब वो गर्म करने पे पिघल रही है, विकृत हो रही है, तो वो थर्मोप्लास्टिक का उदाहरण है। इसी तरह से पीवीसी, जिसे बोलते हैं पॉलीविनाइल क्लोराइड, ठीक है, जो तार वगैरह के किनारे किनारे जो प्लास्टिक लगा होता है, इसमें यूज होता है बहुत जगह पे, ठीक है, और जगह में यूज होता है। तो ये भी क्या है, थर्मोप्लास्टिक है। तो इनका उपयोग खिलौने बनाने में किया जाता है, कंघियाँ बनाने में किया जाता है, अलग-अलग तरह के पात्र यानी बर्तन बनाने में किया जाता है प्लास्टिक के, ठीक है ना। तो आपको ये समझ में आना चाहिए सिंपल सी लाइन कि भैया थर्मोप्लास्टिक का ये मतलब है कि अगर हम इसको गर्म करेंगे तो ये आसानी से पिघल जाएगा। ऐसा प्लास्टिक है जो पिघल पिघल जाता है तो वो थर्मोप्लास्टिक है, ठीक। इसके अलावा अगला क्या अपने पास थर्मोसेटिंग प्लास्टिक है, ठीक। थर्मोसेटिंग जैसे नाम से पता लग रहा है, इसको अगर आप गर्म करोगे एक बार ये सेट हो जाएगा, यानी कि एक बार अगर ये सेट हो गया, फिर अगर इसे आप गर्म करो तो फिर इसको कुछ भी असर नहीं पड़ेगा, ये पिघलेगा नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा हुआ है दूसरी ओर कुछ प्लास्टिक ऐसे हैं जिन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाता है तो इन्हें ऊष्मा देकर गर्म नहीं किया जा सकता। मतलब जब आपने पहली बार इन्हें बनाया होगा और सांचे में ढाल दिया तो ये सेट हो गए, ऐसे आप याद रख सकते हो, ठीक है। याद रखने का तरीका है कि आपने तापमान दिया तो ये सेट हो गए, फिर ये चेंज नहीं होंगे, बदलेंगे नहीं, तो इनको हम बोलेंगे थर्मोसेटिंग प्लास्टिक, ठीक है। जैसे कि बैकेलाइट हो गया, मेलामाइन हो गया, ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के उदाहरण हैं, ठीक है। बैकेलाइट ऊष्मा और विद्युत का कुचालक होता है, मतलब इसमें इसमें ऊष्मा या विद्युत नहीं बह सकती। यह बिजली के स्विच, विभिन्न बर्तन के हत्थे आदि बनाने में काम आता है। जैसे कि यहाँ पे आपने जो ये स्विच देखा होगा, ठीक है, ये भी क्या है, ये भी एक तरह का प्लास्टिक है, लेकिन ये कौन सा प्लास्टिक है, ये थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण है, ठीक है, बैकेलाइट।
अब अगर आप इसको गर्म करोगे पिघलेगा नहीं, चाहे आप गर्म करके देख सकते हो, जो ख़राब स्विच वगैरह अगर आपके पास पड़ा हो तो उसको आप गर्म करके देखना है, पिघलेगा नहीं, होता ये भी प्लास्टिक ही है, ठीक है। तो ऐसे प्लास्टिक जो गर्म करने पे पिघल नहीं रहे हैं, अपना आकार नहीं बदल रहे हैं, तो उनको हम बोलते हैं थर्मोसेटिंग। इनके दो उदाहरण जो मैंने भी आपको बताया, आपको याद रखना है, बैकेलाइट और मेलामाइन, ठीक है। तो बैकेलाइट में क्या क्या आ गया, देखो यहाँ पर जो विद्युत के उपकरण होते हैं, स्विच वगैरह, बर्तन के हत्थे वगैरह, ठीक है, इसमें ये काम आता है। और मेलामाइन जो होता है, मेलामाइन एक उपयोगी पदार्थ है, यह आग का प्रतिरोधक है, ठीक है, आपको याद रखना है जो मेलामाइन है आग का प्रतिरोधक है तथा अन्य प्लास्टिक की अपेक्षा ऊष्मा को सहने की अधिक क्षमता रखता है। ये कहाँ कहाँ काम आता है, ये फर्श की टाइल बनाने में, रसोई के बर्तन बनाने में, ठीक है ना, इन सब में ये उपयोग होता है, ठीक। चलिए अब अगला जो टॉपिक है आपके एनसीईआरटी का 3.5, इसमें वो लिखा गया है विकल्प पदार्थ प्लास्टिक। क्या मतलब है ऐसे लिखने का? इसके लिखने का ये मतलब है कि जो प्लास्टिक है ना, ये ऐसा विकल्प है हमारे पास जिसका इस्तेमाल हम हर जगह कर सकते हैं, लगभग हमारे जीवन में ये हर जगह ही घुस चुका है, ठीक है। जैसे कि अगर आपको कोई खाद्य सामग्री रखनी है, खाने का सामान रखना है, पानी, दूध, अचार, सूखे मेवे, तो इनको रखने के लिए जो आप प्लास्टिक के बर्तन यूज़ करते हो आपको सुविधाजनक लगते हैं, है ना। प्लास्टिक की चीज़ें आप आसानी से मिल जाती हैं, आसानी से यूज़ करते हो। क्यों होता है ऐसा? क्योंकि प्लास्टिक के जो बर्तन हैं वो हल्के हैं, कम कीमत में मिल जाएंगे, अच्छा सामर्थ्य होगा, जल्दी टूटेंगे नहीं, ठीक है ना, मजबूत टिकाऊ रहेंगे। तो इसी सब की वजह से जो प्लास्टिक है वो एक वैकल्पिक पदार्थ बन गया है, विकल्प बन गया है कि भैया दूसरी चीज़ें हम बहुत कम इस्तेमाल करते हैं, ज़्यादातर हम प्लास्टिक ही पसंद करने लगे हैं, ठीक है ना। दूसरी ओर ये धातुओं से भी सस्ते होते हैं, हल्के भी होते हैं, ठीक है। इसीलिए इनका उपयोग कारों, वायुयानों, अंतरिक्ष यानों में भी होने लगा है या फिर होता है, ठीक है ना। तो आप ये सब याद रखना। इसके बाद जो हमें पढ़ना है वो है प्लास्टिक के अभिलाक्षणिक गुण कौन-कौन से हैं। तो यहाँ पर पहला है जो प्लास्टिक होता है ये अनभिक्रियाशील होता है, मतलब प्लास्टिक जल्दी किसी से अभिक्रिया नहीं करता या बहुत ही ज़्यादा धीरे अभिक्रिया करता है, ठीक है। दूसरी बात क्या है, प्लास्टिक जो होता है ये हल्का होता है, प्रबल होता है, चिरस्थायी होता है, ठीक है। हल्का तो आप जानते हैं, प्रबल मतलब मजबूत, चिरस्थायी मतलब जो बहुत दिनों तक टिका रहता है, जल्दी प्लास्टिक के बर्तन वगैरह खराब नहीं होते। तीसरी बात है प्लास्टिक कुचालक होता है, ठीक है। आपने देखा होगा इसमें से करंट या बिजली फ्लो नहीं करती है, बहती नहीं है, इसीलिए जो तार के किनारे किनारे लगा होता है वो क्या होता है, वो प्लास्टिक होता है, ताकि हमें करंट ना लगे, ठीक। इसके बाद अब बात करते हैं प्लास्टिक और पर्यावरण की, मतलब प्लास्टिक जो है ये हमारे पर्यावरण पे किस तरह से प्रभाव डालता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो लिखा है पहले मैं पढ़ता हूँ फिर समझाऊंगा। क्योंकि प्लास्टिक अपघटित होने में कई वर्ष ले लेता है या पर्यावरण हितैषी नहीं है।
यह पर्यावरण प्रदूषण का कारण बनता है। इसके अतिरिक्त जब इस संश्लेषित पदार्थ को जलाया जाता है तो यह पूर्णतः जलने में लंबा समय लेता है। इस प्रक्रम में यह भारी विषैली धूम उत्सर्जित कर पर्यावरण प्रदूषित करता है। तो वैसे तो आपको समझ में आ ही गया होगा पढ़ के, फिर भी बता दूं कि देखो जो प्लास्टिक है, ठीक है, ये अपघटित नहीं होता। जैसे आपने केले का छिलका मिट्टी में दबा दिया तो सड़ गल के खाद बन जाएगा, लेकिन कोई प्लास्टिक का बर्तन अगर आप दबा दो मिट्टी में तो वो सड़ेगा गलेगा नहीं, वो वैसे का वैसा ही पड़ा रहेगा, ठीक है, कई लाखों वर्ष लग जाएंगे इसको, ठीक है, अपघटित होने में। तो जो पर्यावरण हितैषी चीज़ें हैं उनमें प्लास्टिक नहीं आता है। क्यों? क्योंकि एक बार अगर प्लास्टिक का कचरा पैदा हो जाता है तो वो सड़ता गलता नहीं है, तो वो हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता रहता है, ठीक है, यानी कि ये पर्यावरण के लिए प्रदूषण का कारण बनता है। अगर आप प्लास्टिक का सामान जला भी दो तो भी इसको जलने में बहुत लंबा टाइम लगेगा, बहुत सारा गंदा धुआं निकलेगा, विषैली गैसें निकलेंगी, जिसकी वजह से ये हमारे पर्यावरण का प्रदूषण ही करेगा, ठीक है। तो इसीलिए हमें प्लास्टिक का इस्तेमाल कम से कम करना चाहिए, ठीक है। अब बात करते हैं जैव निम्नीकरणीय और जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ की। क्या मतलब होता है निम्नीकरणीय और अनिम्नीकरणीय का? देखो, वे पदार्थ जो सूक्ष्म जीवों द्वारा अपघटित किए जा सकते हैं, मतलब सड़ गल के खाद बन जाते हैं जो, उनको बोलते हैं निम्नीकरणीय। जो ऐसा नहीं करते, मतलब जो सड़ते गलते नहीं हैं, उन पे जीवाणुओं का कोई असर नहीं होता, उनको बोलते हैं अनिम्नीकरणीय। यहाँ पर लिखा भी हुआ है, पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रिया जैसे जीवाणु की क्रिया द्वारा अपघटित हो जाता है जैव निम्नीकरणीय कहलाता है, और पदार्थ जो प्राकृतिक प्रक्रियाओं द्वारा सरलता से विघटित नहीं होता है जैव अनिम्नीकरणीय कहलाता है। ठीक, उदाहरण के लिए यहाँ पे कुछ अपशिष्ट के प्रकार हैं और यहाँ पे टाइम दिया हुआ है कितना समय लगता है उन्हें अपघटित होने में, और उसी के हिसाब से उनकी कैटेगरी बांटी गई है कि वो जैव निम्नीकरणीय है या अनिम्नीकरणीय है। जैसे सब्जी और फलों के छिलके एक दो सप्ताह में ये सड़ गल जाते हैं, तो ये जैव निम्नीकरणीय है। कागज ये भी 10 से 30 दिन में सड़ गल जाता है, ये भी निम्नीकरणीय है। सूती कपड़ा 2 से 5 महीने में सड़ गल जाता है, अगर आप इसे मिट्टी में दबा दो तो, तो ये भी जैव निम्नीकरणीय है। लकड़ी हो गया, ऊनी वस्त्र हो गया, ये भी जैव निम्नीकरणीय है। लेकिन यहाँ से ध्यान देना, टिन हो गया, एल्युमिनियम हो गया या धातु के डब्बे हो गए, ठीक है ना, ये जैव अनिम्नीकरणीय है। और प्लास्टिक की थैलियाँ तो कई लाखों साल लगा देती हैं, ठीक है, तो ये भी जैव अनिम्नीकरणीय है। ठीक, अब जैसे कि आपने देखा प्लास्टिक भी अनिम्नीकरणीय है, मतलब ये सड़ता गलता नहीं है, ठीक है, जलाने पे भी इससे प्रदूषण होता है। तो प्लास्टिक के कचरे से पर्यावरण को बचाने के लिए नागरिकों की कुछ जिम्मेदारियां बनती हैं, ठीक है, और हर नागरिक को ये जिम्मेदारियां अपनी पता होनी चाहिए। जैसे प्लास्टिक की थैलियाँ या फिर प्लास्टिक का कोई भी सामान जलाशयों में अथवा सड़क पर नहीं फेंकना चाहिए। ठीक, खरीदारी के लिए जाते समय घर से ही सूती कपड़े का थैला या जूट का थैला लेकर जाइए, ताकि आप वहाँ पे प्लास्टिक की पन्नी ना लाएं, ठीक है ना, इससे प्लास्टिक का इस्तेमाल कम होगा।
प्लास्टिक पदार्थों का उपयोग कम से कम करिए। उदाहरण के लिए प्लास्टिक के स्थान पर स्टील के बने भोजन रखने के डिब्बों का प्रयोग कीजिए, ठीक है ना। आप ऐसी बहुत सी चीज़ें कर सकते हैं जिसमें प्लास्टिक का इस्तेमाल कम से कम हो, ठीक। तो ये जिम्मेदारियां आपको निभानी चाहिए ताकि आप अपने पर्यावरण को सुरक्षित रखने में कुछ योगदान दे सकें, ठीक। इसके अलावा हमारा आखिरी टॉपिक है फोर आर सिद्धांत। कहीं कहीं ये किसी किसी किताब में थ्री आर भी है, किसी किसी किताब में फाइव आर भी है, ठीक है। तो मैंने एन सी ई आर टी के अकॉर्डिंग जो मेरे पास बुक है उसमें फोर आर था, किसी किसी एन सी ई आर टी में फाइव आर भी है, थ्री आर भी है, तो आप अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर एक उत्तरदायी नागरिक के रूप में फोर आर सिद्धांत को याद रखना होगा आपको, ठीक है। पहला आर फोर रिड्यूस, ठीक है, जैसे यहाँ पे चार आर हैं, पहला आर फोर क्या है, रिड्यूस, किसका मतलब है उपयोग कम कीजिए। जो आपके पास प्लास्टिक की चीज़ें हैं अगर आप उनका कम से कम इस्तेमाल करोगे तो प्लास्टिक का कचरा भी कम से कम पैदा होगा। दूसरे आर का मतलब है रीयूज, मतलब जिनका आप पुनः इस्तेमाल कर सकते हैं उनको दोबारा इस्तेमाल कीजिए। एक बार अगर कोई चीज़ इस्तेमाल हुई, आप उसे फेंक देते हैं, हो सकता है वो दोबारा इस्तेमाल की जा सकती हो, तो आप उसका रीयूज़ कीजिए। तीसरा आर जो है, ठीक है, इसका मतलब है पुनः चक्रित करिए, रिसाइकिल कीजिए। जैसे कि आप जो प्लास्टिक की बोतलें वगैरह कबाड़ी वाले को बेच देते हो, फिर वो बड़ी फैक्ट्रियों में बेचते हैं और वहाँ पे उनका रिसाइकलिंग होता है, उनको फिर वो दोबारा से, ठीक है, उनको पिघला वगैरह के या दूसरी चीज़ करके कुछ ना कुछ बनाया जाता है, तो मतलब उनका पुनः चक्रण होता है, ठीक है, या फिर रिकवर कीजिए, ठीक है। तो ये चार आर हैं, ठीक है, जो मैंने यहाँ पे आपको ये बताया। फिर से बोल रहा हूँ, किसी किसी किताब में पाँच आर भी हैं, किसी किसी किताब में तीन आर भी हैं, ठीक है, तो आपको याद रखने चाहिए। तो इस वीडियो में इतना ही, ये चैप्टर आपका यहीं पे समाप्त होता है। जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।